एक घना सा खूबसूरत जंगल था जिसमें पक्षियों का एक झुंड एक साथ रहा करता था। सभी पक्षी एक साथ उड़ते, एक साथ भोजन की तलाश में जाते और शाम ढलने पर अपने अपने घोंसलों में वापस आ जाया करते। एक दिन उस जंगल में एक बड़ा सा अजगर टहलते हुए आया, जिसे देखकर सभी पक्षी डर जाते हैं और उनमें से एक टीनू तोता कहता है,
दोस्तों, हमें उस अजगर को यहाँ से भगा देना चाहिए, वरना ये हमारे लिए हानिकारक हो सकता है। चलो मेरे साथ, हम एक साथ इस पर चोंच से हमला करेंगे तो हम उसे भगाने में कामयाब हो पाएंगे।
टीनू तोते की बात सुनकर सारे पक्षी उस अजगर की तरफ जाते हैं और चोंच मार मार कर उसे घायल कर भगाने की कोशिश करते हैं। अजगर जहां भी अपना घर बनाने के लिए जाता, कोई भी पक्षी उसे किसी भी पेड़ के नीचे अपना घर नहीं बनाने देता।
अब मैं क्या करूं? इस जंगल में तो किसी भी पेड़ के नीचे मैं अपना घर बना नहीं पा रहा हूँ। ऐसे तो मैं कब तक जंगल में भटकता रहूंगा।
अजगर निराश हो जाता है। जहां पर वो ये सारी बातें कर रहा था, वहीं पास में एक पेड़ था जिस पर मीनू चिड़िया बैठी हुई थी। वो सारी बातें सुनकर उड़कर उसके पास आती है और उससे कहती है,
अजगर भाई, तुम उदास मत हो। अगर तुम्हें घर बनाना है तो तुम मेरे पेड़ के नीचे बना लो, मुझे कोई एतराज नहीं है।
मीनू चिड़िया, तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया। तुम बहुत अच्छी हो। तुमने मेरी बहुत मदद की है।
अजगर खुश हो जाता है और उसके बाद मीनू चिड़िया के पेड़ के नीचे अपना घर बना लेता है। अब मीनू चिड़िया और अजगर अच्छे दोस्त बन जाते हैं, साथ साथ घूमा करते और बहुत बातें किया करते। एक दिन जंगल में बहुत तेज बारिश होती है। मीनू चिड़िया उस समय भोजन की तलाश में गई हुई थी। ऐसे में अजगर मीनू चिड़िया के अंडे को अपने फन में संभाल लेता है ताकि बारिश से अंडे टूट ना जाएं। कुछ समय बाद अंडे में से दो प्यारे प्यारे बच्चे निकलते हैं। चिड़िया बारिश रुकने पर अपने घोंसले में वापस आती है। वो अपने दोनों बच्चों को देखकर अजगर से कहती है,
अजगर भाई, तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया। इस बारिश में मेरे बच्चे जीवित नहीं बच पाते। तुमने मेरे बच्चों की सुरक्षा कर मुझ पर बहुत बड़ा एहसान किया है।
मीनू और अजगर की दोस्ती उस दिन के बाद से और गहरी हो जाती है। सभी पक्षी मीनू और अजगर की दोस्ती का विरोध किया करते और मीनू को समझाया करते, लेकिन धीरे धीरे बाकी पक्षियों को भी अजगर पर भरोसा होने लगा। जंगल का एक कल्लू कौआ ये सब देखकर उस अजगर से जलन महसूस करता और एक दिन वो सभी पक्षियों को भड़काते हुए बोला,
मेरे प्यारे पक्षी भाइयों, कभी भी अजगर किसी भी पक्षी का दोस्त नहीं हो सकता। मेरी बात मानो, वो बस दोस्ती का दिखावा कर रहा है ताकि वो हमारा विश्वास जीतकर हमारे अंडे खा सके।
ऐसे ही कल्लू कौवा आए दिन अजगर के खिलाफ सभी पक्षियों को भड़काया करता। एक दिन मीनू चिड़िया के दोनों बच्चे लापता हो जाते हैं और वो जोर जोर से रोने लगती है और सभी पक्षियों को जमा कर लेती है। मेरे बच्चे कहाँ गए? अभी तो वो बहुत छोटे हैं, उन्हें ढंग से उड़ना भी नहीं आता। आखिर मेरे बच्चों को कौन चुरा कर ले गया?
मीनू बहन, मैं तो तुमसे पहले ही कहा था कि अजगर किसी का सगा नहीं हो सकता, लेकिन तुमने मेरी बात ही नहीं मानी। मेरी मानो तो हमें उस अजगर की तलाश करनी चाहिए, वही तुम्हारे दोनों बच्चों को लेकर गया है।
कल्लू कौवे की बात सुनकर सारे पक्षी अजगर को ढूंढने निकल जाते हैं। कुछ चिड़िया उड़ते हुए देखती हैं कि अजगर तालाब के किनारे आराम कर रहा है और उसका पेट फूला हुआ है। उन्हें लगता है कि शायद अजगर मीनू चिड़िया के दोनों बच्चों को खा चुका है। मीनू चिड़िया को ये बात सारे पक्षी बताते हैं। मीनू चिड़िया के साथ सभी पक्षी उड़कर अजगर के पास आते हैं और अपनी चोंच मार मार कर उसे घायल करते हैं, लेकिन वो उसकी कोई बात नहीं सुनते। अजगर के प्राण निकल जाते हैं। तभी वहां मीनू चिड़िया के दोनों बच्चे उड़ते हुए आते हैं और बताते हैं कि वो टहलते टहलते झाड़ियों में फंस गए थे। इसके बाद मीनू की आंखें आंसुओं से भर जाती हैं और उसे एहसास होता है कि उसने गलतफहमी के चलते अपना इतना प्यारा दोस्त खो दिया है। साथ ही सभी पक्षियों को उनसे हुए पाप का एहसास होता है। सभी पक्षियों की आंखें आत्मग्लानि के आंसुओं से भर जाती हैं। उन्हें एहसास होता है कि कौवे ने ही उन्हें भड़काया है, जिसके बाद गुस्से में आकर सभी पक्षी मिलकर भड़काने वाले कौवे को भी मार डालते हैं। मतई धोबी जैसे ही सवेरे उठा तो उसने अपनी गधी को परेशान होते हुए देखा। वो चिंता में पड़ गया। उसकी समझ में कुछ नहीं आ रहा था। रात को तो गधी भली चंगी थी, अब क्या हो गया? ये प्रश्न उसके दिमाग में उभर आया। उसने अपनी पत्नी दुलिया को आवाज लगाई।
अरे दुलिया, देख तो जरा, गधैया को कुछ तकलीफ है क्या?
अरे इतना भी नहीं समझते, बच्चा देने वाली है, ऐसे में तकलीफ तो होती ही है। तुम अपना काम देखो, मैं इसे देखती हूँ। कुछ देर के बाद गधी ने बड़ी ही परेशानी से एक स्वस्थ बच्चे को जन्म दिया तो दुलिया खुश हो गई। लेकिन ये क्या, उसकी खुशी थोड़ी देर के बाद ही दुख में बदल गई। गधी बेचारी नीचे गिर पड़ी और देखते ही देखते तड़पने लगी। कुछ देर के बाद उसने आंखें बंद कर लीं और उसके प्राण निकल गए। दुलिया की आंखों में भी आंसू आ गए। इंसान हो या पशु, लगाव तो हो ही जाता है। मतई भी बहुत दुखी हो गया। उसकी प्यारी गधी सदा के लिए उसे छोड़कर चली गई। जब तक जिंदा थी उसने मतई का बहुत साथ दिया। हाय दैया, किसकी नजर लग गई, बच्चे को देखते ही स्वर्ग से धार गई। ये बच्चा तो उसका दूध भी नहीं पी पाया।
क्या बच्चे पर तरस खा रही हो? ये तो पैदा होते ही माँ को खा गया। ऐसे बच्चे बड़े मनहूस होते हैं, इसे अब अपने साथ मत रखना। ऐसा मत कहो बहन, इस मासूम का क्या कसूर। जीवन मृत्यु तो ऊपर वाले के हाथ में है। मत मानो मेरी बात, देख लेना एक दिन तुम्हें मेरी बात याद आएगी।
अब यह सब बातें मत करो। मेरी प्यारी गधी चली गई, मेरी खुशियां ही लुट गई है।
दुलिया और मतई ने बड़े ही बोझिल मन से एक गड्ढा खोदकर उसमें अपनी प्यारी गधी का मृत शरीर दफना दिया। दोनों की आंखें बहुत नम थीं। गधी का बच्चा अनजान चुपचाप खड़ा ये सब देख रहा था। मतई ने उसे देखा और उपेक्षा का भाव उसके मन में आ गया। कुछ दिन के बाद मतई ने उस बच्चे का नाम घोंचू रख दिया। समय का पहिया घूमता रहा। घोंचू छोटेपन से ही हल्का फुल्का बोझ उठाने लगा था। अब वो बड़ा हो रहा था और अक्सर मतई के आसपास ही रहता था। लेकिन मतई के मन में उसकी गधी के चले जाने का दुख हमेशा रहता था। उसने घोंचू को बेचने का मन बनाया, लेकिन उसे मनहूस समझकर कोई खरीदने को तैयार नहीं था। एक बार किसी ढोंगी साधु ने मतई को एक खंडहर में खजाना होने की बात बताई, जिसे मतई मान गया। वो घोंचू के ऊपर बैठकर खंडहर की तरफ चल पड़ा। घोंचू खंडहर के नजदीक आने पर उसकी तरफ जाने से इनकार करने लगा। मतई ने बड़े प्रयास किए, लेकिन वो आगे ही नहीं बढ़ रहा था। मतई नीचे उतरकर अकेले खंडहर की तरफ जाने लगा तो घोंचू ने जाकर पीछे से उसके कपड़े पकड़ लिए। मतई ने विरोध दर्शाया।
अरे चल हट, मैं दौलत लाने चला हूँ और तू रोकने पर आमदा है। तू ठहरा गधे का गधा, तू क्या जाने दौलत क्या होती है, शोहरत क्या होती है, हैं? एक बार खजाना हाथ लग जाए तो सारी दुनिया को मुट्ठी में कर लूंगा।
मतई जबरदस्ती खंडहर के अंदर प्रवेश कर गया और उसी समय तूफान चलने लगा। बहुत तेज हवाएं शोर मचाने लगीं। अचानक खंडहर टूट कर गिरने लगा। देखते ही देखते खंडहर की सारी दीवारें और छत टूट कर नीचे आ गई। मतई बेचारा अंदर ही रह गया। घोंचू ये दृश्य देखकर परेशान हो गया। उसका हाल बहुत बुरा था। उसकी आंखों से आंसू बहने लगे। उसे इस अनहोनी का अंदाजा तो पहले ही हो गया था, इसीलिए वो अपने मालिक को रोक रहा था। लेकिन जो होने को मंजूर रहता है वही होता है। घोंचू वहीं ढहे हुए खंडहर के पास बिना खाए पिए पड़ा रहा। उसे अकेला देखकर लोग समझ नहीं पाते थे और देखकर आगे बढ़ जाते थे। दुलिया भी मतई की तलाश में ढूंढते ढूंढते वहां पहुंच गई। घोंचू उसे मिल गया, लेकिन मतई कहीं दिखाई नहीं पड़ा। घोंचू बार बार खंडहर की तरफ देखता और इशारा करता, लेकिन दुलिया कुछ समझ नहीं पा रही थी। दुलिया थककर घर लौट आई, लेकिन घोंचू वहीं पड़ा रहा।
दुलिया ने सोचा कि मतई किसी दूसरे साधन से चला गया है। कई बार बिना बताए ही चला जाता था। दो दिन बीत गए। दुलिया फिर उसी स्थान पर पहुंच गई। घोंचू वहीं था। लोग इकट्ठा हो गए, अपना अपना अंदाजा लगाने लगे। दुलिया घोंचू को घर ले जाना चाहती थी, लेकिन वो हटने को तैयार नहीं था। उसका इशारा एक बुजुर्ग समझ गए।
ये गधा इस खंडहर की तरफ इशारा कर रहा है। इस खंडहर के मलबे के अंदर कोई ना कोई राज है। हमें इसकी खोज करनी चाहिए।
सभी लोग मदद में लग गए और खंडहर का मलबा हटाया जाने लगा। मलबे को हटाया गया तो वहां एक आदमी का शरीर मिला। वो मतई ही था। उसे बाहर निकाला गया। उसे देखकर दुलिया रोने लगी।
बेचारे की किस्मत खराब थी, खंडहर के नीचे दबकर जान गंवा दी। आखिर अंदर जाने की क्या आवश्यकता थी?
क्या बताए, इसे इसकी मौत खींच लाई भाई। चलो अब इसके घर वालों को बुलवा लिया जाए, क्रियाकर्म की व्यवस्था की जाएगी।
इतने में घोंचू आगे बढ़ा और उसने अपना मुंह अपने मालिक के कपड़े से लगाया तो चमत्कार हो गया। मतई की सांस चलने लगी। दुलिया की गीली आंखों में चमक आ गई। उठो जी, आंखें खोलो, अब खतरा टल गया है। मतई ने अपनी आंखें खोली तो सभी के चेहरे खिल उठे। घोंचू के चेहरे पर भी बड़ी सी खुशी छा गई। मतई को उठाया गया।
मुझे किसने बचाया?
अपने प्यारे घोंचू ने बचाया। मतई ने उठकर अपना सारा प्यार घोंचू के ऊपर समर्पित कर दिया। एक गधे की वफादारी देखकर लोग वाह वाह करने लगे।